हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक कड़ेगर है में मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मों तर्था वैसनमुक्ती तग्या हूं महारास्ट में अकोला नाकपूर उने ठाने यहां प्रेक्टिस करता हूं यहां हमारे हॉस्पिटल से जहां हम मांसी गुरुण तर्था वैसनी लोगों को इस सथारों के साथ में भरती करते हैं और इस सेथारों के अलावा में भरती करते हैं अब इठाना में हम नई जगह पे शिफ्ट हो रहे हैं आज मैं आपको एक केस्टेड़ी और एक लेकर आ लेक्या आ पास में आया है शादी होने के घर के लोग बहुत फोर्स कर रहे हैं शादी करो शादी करो शादी करो शादी पक्की होई है चार मेने के बाद में शादी है मगर वो खुद ऐसा बोलता है कि मेरा इंक्लिनेशन जो है वो लड़कों के तरफ है मुझे लड़के वह अच्छे लगते उनसे बात करना उनके साथ में रहना बहुत ही अच्छा लगता है और मुझे कोई लड़की अच्छे दिखती नहीं मतलब कोई attraction नहीं sexual attraction नहीं क्योंकि इससे बात करेंगे उसके साथ में ब इंच्छ नहीं है और वहसा हमारे समाज में यह accept नहीं होंगा यह कबूल नहीं होंगा और फिर जवन भी ठीग ने रहेंगा और उससे ज्यादा भी और यह है कि मेरे माता पी ताका क्या वो तो चाहते नहीं है कि ऐसा हो मगर वो चाहत है कि इसकी शादी होना चाहिए और शादी हो गया है खुशाल रहना चाहिए या अभी मैंने करू क्या है मैंने उसको पूछा कि क्या कोई संबन किसके साथ में आया थे लड़कों के साथ में मतलब actually sex हुआ है नहीं नहीं हुआ है मतलब physically कोई-can Bluetooth से उसको बार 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 विचार आते हैं और बार बार वार विचार आता है कि यह मैं कहीं लड़कों के साथ में यह संबन करूं कभी किया नहीं है और लड़की के तरफ एट्रेक्शन नहीं है ठीक हरकत नहीं बहुत अच्छा काम है मतलब अच्छा अच्छी बात है यह बहुत अच्छी बात है कि लड़का खुद हो पिटा को खूझ रखना है समाज की मानेदा भी इसको ही है वे इसको तो कुछ क्लियर है में बहुत अच्छी बात है मुझे टीटमेंट करना इसमें अच्छा होता है जल्दी करा है और अच्छा रहता है मतलब आसान रहता है उसको मैंने hypnotism के अलग-अलग exercise बताई, hypnotherapy बताई और hypnotherapy visualization कि लड़की के साथ में बातचीत कर रहा है, लड़की के साथ में घुम रहा है, फिर रहा है, ऐसा उसको visualization करने लगा है, वो बार-बार-बार visualization कर रहा है और लड़के का कभी वीचारा है तो उससमें बहुत खराब लग रहा है, ऐसी एक feeling अंदर से करना, बहुत ही ऐसा restless हो गया भई, घबराट हो रही है, और उसके साथ में कोई लड़के का चेहर आ गया है, तो एक aversion type of, कोई मुसे चिला रहा है, कोई tension के मातारण में हूँ, ऐसा दिमाग के सामदे लाना, मतलब लड़के का विचार आया है, तो visualization करना जिसमें तकलिफ हो रही है, और लड़की का विचार लाना, उसका picture लाना, उसकी image लाना, और उसके साथ में बहुत अच्छा लग रहा है, ऐसा conditioning उसको करना, यह उसको पता है मैंने, उसको मैं पैक्टिस करनी पड़ेंगी, क्योंकि आज, मतलब क कम से कम पाच्छे साल से आपका चलू रहे मैंने वाला उसको, पाच्छे साल से चलू है कि लड़की की विचार आ रहे है, अभी कम से कम पाच्छे महिने तो लगेंगे कि यह फिर से जो brain pattern बन गया उसके पर नया pattern बनाना है तो, क्योंकि मैंने वाला उसको आपका brain pattern बना तो उसके लिए बार-बार करना पड़ेगा वो जो स्टैंपिंग हुआ है ब्रेन के ऊपर पकांतर मन में सबकॉंशन माइंड में वो उसको निकालना पड़ेगा उसके लिए कि बार-बार-बार विजोलाइस करो करो और मैंने उसको कुछ दबाई विया दिए दबाई है इसके लिए कि वो जो बार-बार विचार आते हैं उससे कम हो जाएगा कभी सारी कभी सारे दिन उसने ट्रिट्मेंट लिया और मेरे पास में जब आया हो तो बोले कि ठीक है अभी मुझे लगता है कि मैं चादी कर सकत हो और चादी करके मैं मतलब सुख्य हो जाऊंगा खुश हो जाऊंगा वैसे कभी सारे लोग है कि जो आते रहते हैं और उनको हमोर सेक्ष्यल इंक्लिनेशन है इसमें दो पार्ल है एक तो हमोर सेक्ष्यलिटी उनको पक्का है वो सुदरना चाहते नहीं है सुदरना मतलब कुछ करने का नहीं उसको इनसाइडर बोलता की मेरे को बदलने का है तो ऐसे दोनों तरफ के लोग आते ओर उनका इलाज हो सकता है आपके संपर में ऐसे काफी सारे लोग होंगे कि जुनको इस सवर के प्राब्लेम्स होगे मगर लोग गोलते नहीं समाज में सिथी बात होती नहीं है जोरे वीडियो जारा से जादा लोगों को फैला दो शेर करो आप सबस्क्राइब करो तो लाइक करो ताकि लोगों को इसका ग्यान मिलेगा न तो लोगों का जीवन अच्छा हो जाएगा हमारा जो मिशन है वह एं मेंटल हेल्फ और और सब के लिए मानसीख स्वास्ते और देशन मुक्त भारत उसके लिए उसमें आपका भी हाथ लग जाएगा वीडियो वाचिंग के लिए बहुत बहुत धिन्नेवाद थेंक्यू वरी मुच्छ